हर संगवारी हो नमस्कार, जय Chhattisgarh. स्वागत है आप सबके आपके अपन YouTube channel CG vlogger mamta में। संगवारी हो आज मैं आप मन पर लेके आऊँ आप मन के रिक्वेस्ट में केक के वीडियो। जी हाँ संगवारी हो, आप मन का हाथ रहो कि दीदी हमला केक हा पकाए बर नहीं आथे, कढ़ाई में नमक ला कैसे डालन, कैसे बनान, हमार मन कर एल्यूमिनियम के बर्तन नहीं है, स्टील के बर्तन में बन जाही का, ये सब चीज़ आप मन के बहुत ज़्यादा सवाल रोज रोज आथे और केक के वीडियो की रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा आथे। तो एक जन बहिनी है जो कि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करत है, ओकर बर्थडे है चौदह जुलाई के, तो ओहा त मैं रिक्वेस्ट में आप मन पर लेके आहूँ केक संगवारी हो। और ओकर रिक्वेस्ट रही से कि बिना आ, अंडा के और बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडा के, ये सब चीज़ के बिना और तावा में बनाना है इस तरीके के। तब बिल्कुल प्रयास तो करें संगवारी हो, उम्मीद है आप मन ला पसंद आई। पर हाँ, लोहा के तवा में ये नहीं बने संगवारी हो, एला मैं बना हो नॉन स्टिक में। नॉन स्टिक अगर आप मन कर होई तो जरूर से बन जाही। एमे आप मन ला झंझट नहीं है घंटा केक ला पकाए के, सीधा आप मन ह डालो और बस पंद्रह से बीस मिनट में केक ह बन के तैयार हो जाए। तो चलो देखो ये आसान केक ला कैसे मैं बना के तैयार करें। उम्मीद है आप मन ला वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो लाइक Share और संगे में जो भी नवा है चैनल में सब्सक्राइब करे बर झन भूलो।
त संगवारी हो सामग्री देख लो केक बनाए बर। एक करा ले हो दो कटोरी गेहूं के आटा, काबर कि सबके घर में गेहूं के आटा जो है आसानी से मिल जाथे, तेकर सेती मैं गेहूं के आटा ले हूँ। शक्कर ले हूँ, तेल ले हूँ, दूध ले हूँ, इनो, नींबू और हमला चाहिए एक करा ले हूँ कस्टर्ड पाउडर। और आप मन कर अगर फूड कलर है तो ले सकते हो, नहीं है तो बिल्कुल स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले गेहूं के आटा में ज़रूरत के हिसाब से शक्कर डालो संगवारी हो, जतका मीठा आप मन ला पसंद है, जतका मीठा आप मन केक ला बनाना चाहत हो वतका। मोला जतका मीठा चाहिए केक ओकर हिसाब से मैं एकरा शक्कर डाल दे हूँ। और शक्कर ला पीस ले हूँ संगवारी हो मिक्सी में, थोड़ा से दरदरा लगा थे तब मैं एला छान लूँ। छाने से का हुई बहुत ही अच्छा हमार घोल तैयार हुई और केक भी बहुत बढ़िया बनी। तो ये देखो संगवारी हो एला हमला छान लेना है अच्छा से। और जतका भी दरदरा वाले होही ना वो सब चीज़ ऊपर आ जाही छन्नी में, एकर से हमारा घोल बहुत अच्छा बनी, केक भी अच्छा बनी। तो ये देख सकते हो एमे ऊपर में दाना दाना आप मन ला दिखत होई, जेके शक्कर बहुत अच्छा से पिसा जाथे संगवारी हो, थोड़ा बहुत दाना बच जाथे वह छलनी में निकल जाही और आटा में भी कुछ होही तो वह निकल जाही। तो ये देखो संगवारी हो एला बढ़िया से मैं छान ले हूँ और बाउल में डाल दे हूँ। एक वेनिला फ्लेवर के कस्टर्ड पाउडर हरे, अगर ये कस्टर्ड पाउडर आप मन का नहीं है तो कोई बात नहीं, एकर बिना भी आप मन बना सकते हो। पर अगर एला दो चम्मच डाल दो ना तो एकर स्वाद बहुत बढ़िया ही आपके केक के, और संगे में कलर भी बहुत बढ़िया ही। तो ये देखो संगवारी आसानी से तीस पैंतीस रुपया में बाजार में मिल जाते, कोई भी किराना स्टोर्स में आप मन ला मिल जाही। यह कस्टर्ड पाउडर कहूँ आप मन आसानी से मिल जाही। तो सूखा सूखा आइटम ला मैं बढ़िया से मिला देता हूँ, जतका भी सूखा है वो सब चीज़ ला। और एला मिलाए के बाद में एमे मैं हाँ दूध डालते हुए बढ़िया से घोल तैयार कर लूँ। अगर आप मन कर दूध नहीं है तो पानी से भी घोल ला तैयार कर सकते हो। हमला घोल ला कतका पर रखना ये बात के आप मन ला बहुत ज़्यादा ध्यान दे लगी संगवारी हो। अगर एकदम पतला कर दो आप मन हा तब भी आपके केक अच्छा नहीं बनी, बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखो फिर भी आपके केक अच्छा नहीं बनी। तो देखो आप मन अभी एक गिलास के लगभग दूध मोर लग गए, आधा गिलास के आसपास दूध और जरूरत पड़ही। तो देखो संगवारी हो मैं और दूध ले ले हूँ। और दूध ठंडा चाहिए गर्म चाहिए ये सब चीज़ आप मन पूछो तो ठंडा गर्म नहीं चाहिए संगवारी हो, एकदम ठंडा नहीं एकदम गर्म नहीं, जिसे हम दूध ला उबाल के रखथन ना और एकदम नॉर्मल हो जाए थे, बिल्कुल वही दूध चाहिए।
त दूध ला डालते हुए बढ़िया से एकर घोल तैयार कर लेता हूँ। ये देखो आप मन हा मेन एकर घोल ला तैयार करना है संगवारी हो। जितना अच्छा से आपके घोल तैयार होई उतना अच्छा आपके केक बनही। अगर घोल सही से तैयार नहीं होई तो केक कैसे अच्छा बनी है ना, ये सब चीज़ ला ध्यान दे देना है। और ये देखो संगवारी हो जैसे अच्छा से हमार घोल तैयार हो गए ना, एमे मैं डाले हूँ आधा कटोरी के आसपास तेल। अब आप मन पूछो दीदी कौन से तेल, जे तेल ला हमन सब्जी बनाए में यूज़ करथन ना वही तेल हरे संगवारी हो, जो फल्ली के तेल आथे ना वही हरे। एबिस के ले सकते हो आप मन ह, फॉर्चून के ले सकते हो, जे भी आप मन ला उपलब्ध होई वो सब चीज़ आप मन ह ले सक ले सकते हो। तेल ला डाले के बाद हमला इतना अच्छा से एला मिलाना है कि तेल ह पूरा घोल में अच्छा से मिल जाए और तेल कहीं भी तैरते हुए नहीं दिखे हमला, इतना अच्छा से मिलाना है। देखो आप मन ह मैं कैसे मिलात हूँ, बिल्कुल ऐसने। अब एक थोड़ा घोल ह गाढ़ा लगत है, मैं थोड़ा सा दूध और डाले हूँ तीन से चार चम्मच के आसपास। मतलब दो कटोरी गेहूं के आटा के घोल ला तैयार करे में डेढ़ गिलास के आसपास मोला दूध के जरूरत पड़ी से। अब देख सकते हो संगवारी हो हमार घोल एकदम सही तैयार है। इनो ला आप मन ला एकदम आखिर में डालना है संगवारी हो, ये बात के आप मन ह ध्यान रखो। और मोर करा फूड कलर रखा है संगवारी हो तो मैं डाल दे हूँ, और अगर आप मन कर नहीं है तो आप मन ह एकर बिना भी बना सकते हो। फूड कलर डाले से कलर बहुत सुंदर दिखथे बस। त यह जलेबी रंग हरे संगवारी हो जो कि जलेबी में यूज़ करथे वही वाले। त ओला मैं जब जलेबी बनाए रहूँ तब मंगाए रहूँ त रखा है मोर करा, त ओला मैं डाल दे अब एक शीशी में एक ठन लाल कलर के फूड कलर रखा है, ओला मैं नहीं डाले हूँ। मैं कहूँ कि चलो आ, पीला कलर के ही बनाथन ऐसे कह के। तो देखो आप मन ह एला बढ़िया से कलर ला मिलाए के बाद एमे मैं डाल दूँ पूरा एक पाउच इनो, जैसे कि आप मन के रिक्वेस्ट से बिना बेकिंग पाउडर और बिना बेकिंग सोडा के, त इनो से ही बनी संगवारी हो। और इनो के रिएक्शन ला आप मन देखो, इनो ला डालना है, एक चम्मच दूध या पानी डालना है और बढ़िया से एला मिलाना है घोल में। इनो के रिएक्शन तब शुरू होते संगवारी हो जब ओमे कोई खट्टा चीज़ ह मिलथे। खट्टा चीज़ मतलब कोई भी आप मन सिरका डालो, दही डालो या नींबू डालो, त एमे दो से तीन बूंद नींबू आप मन डालहु ना तो आपके केक एकदम नरम बनही, एकदम अच्छा से फूलही और एकदम जाली पड़ी संगवारी हो। तो ये बात के आप मन ध्यान रखो। आप मन कहात हो कि दीदी हमार केक ह नहीं फूलत है, एकर साथ नहीं फूला संगवारी हो कि आप मन इनो तो डाल दे हो संग में दही नहीं डाले हो या नींबू नहीं डाले हो या सिरका नहीं डाले हो, तो कोई भी खट्टा चीज़ आप मन ला डालना है। तो ये देखो संगवारी हो एकरा बढ़िया से मैं यहाँ पैन ले ले हूँ, एक ठन नॉन स्टिक पैन हरे जेकर जो काला काला रहिथे वो निकल के संगवारी हो पर भी ये काम करथे। और ये मैदा डस्ट कर दे हूँ और मैदा ला निकालते हुए बढ़िया से घोल ला डाल देना है। अगर आप मन कर बटर पेपर है तो आप मन बटर पेपर लगा सकते हो, नहीं है तो ये तरीका बेस्ट है। मैदा छिड़क दो संगवारी हो नीचे में तेल लगा के, और गैस ला आप मन देख सकते हो एकदम धीमा रखना है हमला, बिल्कुल भी हाई फ्लेम में नहीं रखना है, मीडियम में नहीं रखना है, एकदम स्लो में रखना है। और ये बर्तन ला रख के एला हमला ढाक देना है पंद्रह से बीस मिनट पर। पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैं आप मन ला दिखाता हूँ कि हमार केक हा कैसे बने है।
लगभग 20 मिनट हो गए संगवारी हो, मैं आप मन ला दिखात हूँ 20 मिनट बाद। तो आप मन ह देख सकत हो केक ह कतेक बढ़िया से फूल गए हे। और एकदम आसान तरीका है संगवारी हो एला चेक करे के। चाकू ला डालो और चेक करो, चाकू एकदम साफ निकलत ना, मतलब आपके केक एकदम सही से बन के। बीच हल्का सा आप मन ला गीला दिखत होही तो एला थोड़ा देर के लिए रख देबो, तहन एहा बढ़िया से सूख जाही, लगभग 4 से 5 मिनट। और नीचे के भाग ह एकदम बढ़िया से सिका जाथे संगवारी हो। आप मन देख सकत हो केक के कलर ला देख सकत हो। त एकरा मैं केक ला निकाल ले हूँ और ठंडा कर ले हूँ। ठंडा करे के बाद एक बड़े साइज के मैं टिफिन ले हूँ और टिफिन से एला गोल आकार देबो संगवारी हो, काटबो। मैं आप मन ला घर में ही कैसे केक ला सजाना है ये भी बताऊँ, तो वीडियो आखिरी तक के जरूर से देखो आप मन हा। अब ये देखो संगवारी हो बढ़िया से मैं दबा के काट ले हूँ। अब ये बढ़िया से कटा के है और एकर आकार बहुत सुंदर दिखत है, एकदम नरम बने संगवारी हो। चलो अब एला सजाए बर बनाथन क्रीम टाइप के। त क्रीम तो हमार मन कर नहीं है घर में है ना, त कैसे क्रीम बनाना है आप मन ला मैं बतात हूँ। एक मैं यहाँ दूध ले हूँ संगवारी हो और दूध ला मैं यहाँ गरम करे बर रख दे हूँ। अब दूध कितना लेना है, जितना आप मन ला क्रीम बनाना है ओकर हिसाब से दूध लेना है। और दूध ला मैं रख दे हूँ, गरम होने देना है थोड़ा थोड़ा। और एमे शक्कर भी डाल देना है संगवारी हो, यही करा डाल देना है या फिर उबलत रही तब डाल देना है, जब भी आप मन ला डालना है। तो एक मैं यहाँ ठंडा दूध ले हूँ और ठंडा दूध में मैं यहाँ डाल देता हूँ कस्टर्ड पाउडर ला। जी हाँ संगवारी हो, कस्टर्ड पाउडर से क्रीम बनाबो। 2 चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालत हूँ और एला बढ़िया से दूध में घोर देना है। और एला घोर के हमला रख देना है एक साइड में। और जैसे हमारे दूध में उबाल ही एला डालना है। तो दूध में मैं शक्कर ला डाल दे रहा हूँ संगवारी हो एक कटोरी के लगभग, काबर की थोड़ा मीठा रही क्रीम है तभी अच्छा लगते। तो एक करके थोड़ा सा वीडियो जो है स्किप हो गई है। और एमे शक्कर डाले के बाद में एला थोड़ा देर उबलन देना है। और जैसे हल्का हल्का उबाल आही ना, बहुत ज़्यादा नहीं, एकदम हल्का हल्का, वैसे जे कस्टर्ड पाउडर के घोल ला तैयार करें ना ओला डाल देना है। और जब कस्टर्ड पाउडर के घोल आप मन डालू ना तो एकदम तुरंत ही गाढ़ा होए बर धर लेथे दूध। तो ये बात के ध्यान रखो कि आप मन ला लगातार चलाते रहना है और थोड़ा थोड़ा करके डालना है। थोड़ा थोड़ा करके कस्टर्ड पाउडर ला मैं यहाँ डालत हूँ, आप मन ला दिखत होही। और एला बस चलाते रहना है। और एकर एक गाढ़ा घोल हमला बना के तैयार करना है। और एमे कस्टर्ड पाउडर के कलर बहुत सुंदर होते संगवारी हो, तो एमे ऐसे ही कलर आ जाते। अगर आप मन कलर डालना चाहो तो डाल भी सकते हो। तो देखो संगवारी हो एला मैं बढ़िया से गाढ़ा कर लेता हूँ। थोड़ा समय बाद आप मन देखो कितना अच्छा से गाढ़ा हो गए है। अब एला अच्छा से हमला चलाते हुए पका लेना है। हल्का से मैं एमे कलर डाल दे हूँ। अब ये देखो अतकापन हमला गाढ़ा कर लेना है और एला ठंडा होए बर रख देना है। ठंडा होए के बाद में अब बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाही। एक मैं टिफिन डब्बा ले हूँ संगवारी हो और कोई भी एयर टाइट वाले डब्बा में आप मन ला एक घोल ला डाल के रख देना है कम से कम 1 से 1.5 घंटा पर फ्रिज में। फ्रीजर में नहीं डालना है, ये बात के ध्यान रखो, फ्रिज में ही रखना है। और फ्रिज में रखे के बाद में एला बाद में हमला फेंट के क्रीम बनाना है। तो ये देखो संगवारी हो एला मैं रख देता हूँ 1 से 1.5 घंटा पर फ्रिज में।
एकर स्वाद बहुत बढ़िया होथे संगवारी हो, वनीला के स्वाद बहुत अच्छा लगथे, आइसक्रीम टाइप के लगथे यह जब खाहू ता। त ए देखो संगवारी हो, एकरा मैं एक घंटा बाद निकाले एक से डेढ़ घंटा बाद। अब एला एक ठन मैं कटोरा में डाला था, एकदम जेली की तरह हो गई है, आप मन ला दिखत होही जैसे जेली आथे ना खाए के, बिल्कुल वैसे ही लगत है ना। एला ऐसे भी खाए में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है यह। तो देखो संगवारी हो, चम्मच के मदद से या विस्कर के मदद से आप मन ह एला बढ़िया से फेंट के एकर क्रीम तैयार कर सकथो, आसानी से हो जाथे। एला हाथ से फेंटे में बहुत ज़्यादा मेहनत लगथे संगवारी हो, हाथ के दर्द बहुत ज़्यादा हो जाथे। तेकर सेती अगर आप मन कर इलेक्ट्रॉनिक वाला होही तो आप मन ओमे भी फेंट सकथो, और नहीं होही तो एक क्रीम के बिना भी आप मन केक ला ऐसे इंजॉय कर सकथो, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगथे ऐसे भी। पर मैं ह बता दे हूँ, अगर आप मन करना चाहो, आप मन पूछत रहो ना कि दीदी सजाए के भी तरीका बताया करके के, तेकर सेती मैं ह आप मन ला बता दे हूँ। तो एकरा ना मोर हाथ ह थोड़ा से ज़्यादा दर्द है संगवारी हो, तेकर सेती मैं बहुत अच्छा से नहीं फेंटे हूँ। एला आप मन पंद्रह से बीस मिनट अगर फेंटू ना तो एकदम जैसे बाजार में क्रीम आथे ना बिल्कुल वैसे ही बन जाही। पर मैं एला कम से कम दस मिनट फेंट फेंटे हूँ, आठ से दस मिनट ही फेंटे हूँ, तेकर सेती ये बहुत अच्छा से क्रीम नहीं बन पाई संगवारी हो। और हाथ में दर्द भी बहुत ज़्यादा हो गए, तो मैं एला ऐसे ही सजाऊँ। ये आप मन के ऊपर है, ऐसे भी बहुत अच्छा लगते है। तो जतका भी आप मन ला फेंटना है आप मन फेंट सकते हो। और नीचे वाले जो भाग है ना संगवारी हो, जो पेन के नीचे रही से तवा के नीचे, वो थोड़ा कड़क हो जा रही थे, तो ओला काट के मैं यहाँ निकाल ले हूँ। और ओला काट के निकाले के बाद में वही वाले भाग में मैं यहाँ डाल दूँ शक्कर पानी। शक्कर पानी यानी कि शक्कर और पानी के घोल, एला डाले से केक में एक अलग से स्वाद आथे संगवारी हो, और रूखा रूखा नहीं लगे, जैसे खाए में सूखा सूखा टाइप के लगथे ना केक का, वैसे नहीं लगे। और एला डाले के बाद आप मन ह देख सकत हो कि पानी ला कतेक बढ़िया से सोखत हे, अच्छा से सोखत ना, बाहर बिल्कुल पानी नहीं निकलत हे। तो यही से आप मन समझ सकते हो कि केक कितना स्पंजी बने हे तेला। और एक करा जी हमन ह कस्टर्ड पाउडर के तैयार करे हन क्रीम, ओला लगा देना है। और ओला लगाए के बाद में बढ़िया से चारों तरफ फैला देना है। ओकर बाद आप मन ह एला चॉकलेट से सजाओ, जे भी चीज़ से ऊपर में डालना चाहते हो आप मन ह डाल सकते हो, या फिर कतरी डाल सकते हो, जे भी चीज़ आप मन ला पसंद हो वो सब चीज़ आप मन ह डाल सकते हो संगवारी हो, बहुत अच्छा लगथे। या सौंफ आथे ना कलरफुल वाले, एकदम रंगीन बंगीन वाले सौंफ आथे, ओला भी आप मन ह डाल के सजा सकते हो, दिखे में बहुत अच्छा दिखथे। तई करा मैं आप मन ला सिंपल तरीका से सजाए के बता दे हूँ। ऊपर में मैं यहाँ कतरी लगा दूँ। अब ये देख सकते हो संगवारी हो, हमार केक बन के तैयार हो गए है। खाए में इतना नरम है संगवारी हो, बनाए में आसान है। और थोड़ा सा वीडियो लंबा जरूर हो से होइसे, पर आप मन ला मैं यहाँ पूरा समझाए के प्रयास करे हूँ, अच्छा से बताए के प्रयास करे हूँ कि आप मन कभी भी बनाहू तो आप मन ला दिक्कत मत होए। एक मैं आप मन ला एक ठन पीस काट के दिखाता हूँ, कितना आसानी से कट जात है, कितना नरम बने है। और जब कस्टर्ड पाउडर के क्रीम ला डाले हो ना, ओकर से एकर स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ गए संगवारी हो, एकदम आइसक्रीम के केक जैसे लगत है। नीचे के जो बेस है ना वो बहुत स्वादिष्ट है, संगे मा ऊपर में जो क्रीम डाले हैं वो आइसक्रीम के स्वाद है, तब बहुत अच्छा लगत है।
तो कैसे लगे संगवारी हो आप मन ला मोर आज की वीडियो है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। उम्मीद है पसंद आई सोई है ना। ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगे संगवारी हो, कम सामान में बन जाते और जे भी आप मन के घर में उपलब्ध रहते बस वही सब सामान से मैं हाँ बताए के कोशिश करे हूँ। उम्मीद है पसंद जरूर ऐसो ही ऐसो ही तो जल्दी जल्दी कमेंट करो और बताओ, काबर के आप मन के कमेंट के मोला इंतजार थे बेसब्री से। पढ़ के बहुत खुशी मिलते संगवारी हो। कभी कभी रिप्लाई नहीं दे पाऊँ संगवारी हो, व्यस्त रहता हूँ तेकर सेती आप मन मोला माफ़ करहु और बिल्कुल भी मोर समय मिलही ना, अभी थोड़ा व्यस्त चलत हूँ, रिप्लाई करे कोशिश करूँ। वैसे बहुत झन ला मैं रिप्लाई करत हूँ और कुछ कुछ झन संगवारी मन छूट जाते ते मन बिल्कुल गुस्सा झन हो। तो चलो मिलता हूँ आप मन से जल्दी एक नवा वीडियो के संग, तब तक बर नमस्कार, जय Chhattisgarh.